स्वागत है आप सभी का पोषण ट्रेकर हेल्पलाइन में। सो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं पोषण ट्रेकर में आप सभी को मोबाइल वेरीफाई कैसे करना है। जब भी आप लोग अपना पोषण ट्रेकर में किसी भी लाभार्थी का नया रजिस्ट्रेशन करते हैं तो उसके बाद आपको मोबाइल वेरीफाई भी करना है। तो यहाँ पे आप लोग को अपना मोबाइल वेरीफाई कैसे चेक करना है कि आपका मोबाइल वेरीफाई कंप्लीट है या फिर इनकम्प्लीट है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, आप लोग अपने पोषण ट्रेकर के होम पेज पे आएंगे तो आपको यहाँ पे मोबाइल वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस फोल्डर को जैसे आप लोग क्लिक करेंगे, आप लोग यहाँ पे इस मोबाइल वेरीफाई वाले फोल्डर पे ओपन कीजिएगा तो इसमें आपकी बेनिफिशरी आ जाएंगे, यानी आपके वो लाभार्थी यहाँ पे शो होंगे जिनका आपको मोबाइल वेरीफाई करना है। यदि आपको यहाँ पे वेल डन या फिर आप लोग को यहाँ पे कोई भी लाभार्थी शो नहीं हो रहा है तो आप लोग का मोबाइल वेरीफाई कंप्लीट है। जब भी आप लोग किसी भी लाभार्थी का नया रजिस्ट्रेशन करेंगे तो उसके बाद वो लाभार्थी आपका यहाँ पे शो हो जाएगा मोबाइल वेरीफाई करने के लिए। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे एक लाभार्थी शो हो रहा है, तो उसका मोबाइल वेरीफाई करने के लिए आपको सामने वेरीफाई का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। आप लोग मोबाइल वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपका मोबाइल नंबर होगा एंड नीचे आपको रिक्वेस्ट otp का ऑप्शन दिखाई दे रहा। तो यहाँ पे पोषण ट्रेकर में आप सभी लोग अपने लाभार्थी का मोबाइल वेरीफाई otp के माध्यम से ही कर सकते हैं। आपके लाभार्थी के मोबाइल नंबर पे एक otp जाएगा तो आप लोग उस otp को लेके यहाँ पे दर्ज करेंगे। जैसे आप लोग यहाँ से अपना मोबाइल नंबर चेंज भी करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हैं। यहाँ पे ऊपर आपको मोबाइल नंबर दिखाई दे रहा है, आप लोग इस मोबाइल नंबर के ऊपर टच करेंगे। जैसे आप लोग टच करेंगे तो आपको इस तरह का एडिट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, तो आप लोग इसे इस तरह से रिमूव कर सकते हैं एंड यहाँ से आप लोग नया मोबाइल नंबर दर्ज करना चाहते हैं तो आप लोग दर्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोग अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं। यदि आपका ये मोबाइल नंबर पहले से आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर शो होगा, जो भी मोबाइल नंबर आप लोग रजिस्ट्रेशन करते वक्त डालेंगे तो वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे दर्ज होगा। एंड यदि आपको लगता है कि इस मोबाइल नंबर पे otp नहीं जाएगी एंड हम लोग किसी अन्य का मोबाइल नंबर यहाँ पे दर्ज करना चाहते हैं तो आप लोग उनकी फैमिली के किसी भी मेंबर्स का मोबाइल नंबर यहाँ पे दर्ज कर सकते हैं एंड उसके माध्यम से उस पर otp जाए। जैसे आप लोग otp के लिए जैसे आपने यहाँ पे ऊपर मोबाइल नंबर दर्ज कर दिया है एंड उसके बाद रिक्वेस्ट otp वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो इस प्रकार से आप लोग जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पे एक otp जाएगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे इस प्रकार का आपको इस डिब्बे में otp डालना है। आपको रिक्वेस्ट otp पे क्लिक करने के बाद पाँच मिनट का टाइम होगा, तो पाँच मिनट के अंदर आप लोग इस otp को लेके यहाँ पे डाल सकते हैं एंड उसके बाद आप लोग नीचे फॉर्म को सबमिट कीजिएगा। तो जैसे आप लोग फॉर्म को सबमिट करेंगे तो आपका ये मोबाइल वेरीफाई सक्सेसफुल हो गया। तो इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे आपके लाभार्थी का मोबाइल वेरीफाई सक्सेसफुल हो जाएगा। तो आप लोग को इस तरह का सक्सेसफुल का ऑप्शन आएगा। उसके बाद आपको होम पेज पे जाने के लिए नीचे गो टू होम वाले ऑप्शन को क्लिक करना है, तो आप लोग अपने होम पेज पे आ जाएंगे।
जैसे आप लोग होम पेज पे आएंगे तो आप लोग पुनः एक बार अपने मोबाइल वेरीफाई वाले ऑप्शन को क्लिक करके एक बार चेक कर लीजिएगा। आपको यहाँ पे इस प्रकार से वेल डन लिख के आएगा। यदि आपको यहाँ पे मोबाइल वेरीफाई वाले फोल्डर में वेल डन लिख के आ रहा है तो आपके मोबाइल वेरीफाई कंप्लीट है। यदि आपको यहाँ पे कुछ भी लाभार्थी शो होते हैं तो यानी आपका मोबाइल वेरीफाई इनकम्प्लीट है, आपको उन लाभार्थियों के मोबाइल वेरीफाई करनी है। तो ये थी हमारी मोबाइल वेरीफाई की जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को ये जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि आपको कोई भी सवाल है आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं। पोषण ट्रैकर से रिलेटेड किसी भी जानकारी के लिए आप लोग हमें कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आप सभी को एक नई वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को बाय बाय।